हलो केट्स एंड दियर पैरेंट्स टूड़े अर् सेशन एस फॉर हिंदी पिछली क्लास में हमने क्या पढ़ा था बच्चो दो अक्षर के शब्द दो अक्षर जोड़ना सीखा था तब शब्द बनाये थे तो आज हम वैसे ही जोड़ेंगे तीन अक्षर के शब्द तो हमने कौन-कौन से शब्द लिखे हैं यहाँ पर कमल कमल नमक नमक कलम कलम अकड अकड गरम गरम लिखे तो हैं पर इसको जोड़ के बोलते कैसे हैं वो अब हमें सीखना है तो आज हम वही सीखेंगे ठीक है तो इसके लिए हम क्या करते हैं पहले कमल कमल है हमारे पास तो पहले हम क्या लिखेंगे क छीक है क लिखा क में हमने जब जोड दिया म क में हमने क्या जोड़ा म उसके बाद फिर हमारे पास तीसरा था ल जोड़ा क म ल क्या बन गया कमल फिर एकदम हमने इस पेट में बोलना है यानि के तेज में बोलना है कमल अभी हमने कैसे पढ़ा था कमल फिर जब हम अपने इस फीट में बोलते हैं तो कैसे बोलते हैं कमल ठीक है तो यह क्या बन जाता है हमारा वापस से कमल ठीक है इस तरीके से लिखेंगे फिर हम इसको फिर हमारे पास नमक पहले लिखेंगे न में जोड़ा हमने म में फिर जोड़ा क क्या बन गया नमक क्या से लिखेंगे इसको इस तरीके से नमक फिर हमारे पास है क्लम क्या है क्लम तो हमने क्या लिखा पहले क क में ल क्या बन गया फिर यह हमारा क्लम क्या बना क्लम क्लम फिर आते हैं हमारे पास अकड अकड यानि की अकड है हमारे पास तो इसको कैसे लिखेंगे अ में जोड़ेंगे क क में जोड़ दिया र क्या बन गया अकड अकड क्या बना हमारा अ कड अकड फिर हमारे पास गरम यानि की गरम तो पहले लिखेंगे क्या गर में हमने जोड़ा र फिर जोड़ा म तो क्या बन जाएगा गरम गरम तो आज हमने क्या सिखा तीन अक्षर वाले शब्द की हम कैसे जोड़ के तीन अक्षर वाले शब्द बनाते हैं ठीक है तो बच्चो घर से भी आपको ऐसे ही दस शब्द और लिखने हैं जोड़ के इसी तरीके से जैसे मैंने आपको सिखाए हैं ठीक है बच्चो तो आज क्ले इतना रखेंगे हम बाकि हम आगे की क्लास में करेंगे ठीक है ठैंक्यू बच्चो क्वश जास करेंगे हैं